airport now.
I understand that, but we are talking about.
No, but you don't understand that time, sir. You have power, you have power, sir.
يلا please sir, four fingers behind the screen. Keep your fingers together and try to press harder. Close your finger to each other.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। तो दोस्तों तीन बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है दोस्तों। तीन सवाल एयरपोर्ट पर पूछे जा रहे हैं दोस्तों, और 17 लाख भारतीय का पासपोर्ट जब्त हुआ है। 3-4 बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है, और भी पासपोर्ट और visa से रिलेटेड 2-3 मिनट का वीडियो है, लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि ट्रैवल से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है, कोई भी न्यूज आता है, मैं अपने चैनल पर आपके लिए डालते रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ, बताता हूँ अपडेट के बारे में। तो जो पहला अपडेट है दोस्तों, भारत सरकार ने जितने भी अपने नागरिकों है दोस्तों सबको एक वार्निंग दिया और बताया है। वैसे नहीं दोस्तों, हज़ारों लोगों के साथ इस तरह का घटना घटा है और हज़ारों लोगों को दोस्तों एयरपोर्ट से वापस जाना पड़ा है। कारण दोस्तों दो कंट्री के लिए ज़्यादातर हो रहा है, एक है दोस्तों दुबई और दूसरा है कनाडा। क्योंकि बहुत सारे भारतीय क्या कर रहे हैं कि कनाडा के नाम जाने के नाम पे बेसिकली पंजाब से लोग, बहुत सारे लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है। और जब एयरपोर्ट पर अपना visa, टिकट, passport लेकर जा रहे हैं, जैसी चेकिंग हो रहा है वहाँ पे दोस्तों, तो उनको पता चल रहा है कि उनका visa जो है वो डुप्लीकेट दे दिया गया है। तो भारत सरकार ने सभी अपने नागरिकों से बोला है कि आपको देखने की ज़रूरत है, किसी भी जो भी ऐसे जगह से आप visa लो जहाँ वो जो ट्रस्टेड है, और अपने visa लेने के बाद उसे चेक लाजिम कराएं। नहीं तो दोस्तों अगर आप फॉल्स visa लेकर जाओगे एयरपोर्ट पर तो आपके साथ भी कार्रवाई हो सकती है, आपको भी गिरफ्तारी हो सकती है। इसलिए इस बात का लाजिम ख्याल रखें। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों कि बहुत सारे लोगों के साथ टिकट के साथ भी ऐसा हो रहा है। बहुत सारे लोग फेक टिकट दे दे रहे हैं और टिकट वहां जाने के बाद एयरपोर्ट में जैसे आपको पता है कि जैसे हम लोग अंदर एंट्री करते हैं तो हमारा टिकट चेक होता है, तो उसी मालूम चल रहा है कि आपका टिकट फेक है। तो इसके लिए भी भारत सरकार आपको वार्निंग दी और बताया कि अपना टिकट भी अच्छे तरीके से चेक करके तभी एयरपोर्ट पर जाए। और जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट है दोस्तों बेसिकली दुबई के लिए कि एयरपोर्ट पर ये तीन सवाल पूछने के वजह से बहुत सारे लोग इसमें फेल हो रहे हैं। इमिग्रेशन डिपार्टमेंट वहीं पे रोक दे रही है और ये तीन सवाल का जवाब नहीं देने के कारण दोस्तों उनको एयरपोर्ट पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। सच में बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं भी आया हूँ, मुझसे नहीं पूछा गया। तो कभी कभी ऐसा नहीं होता है दोस्तों, आपकी किस्मत था अच्छा जो आपसे शायद नहीं पूछा गया, लेकिन बहुत सारे लोगों से पूछा जाता है। पहला वो लोग पूछता है जब आप, क्योंकि आपको पता है कि 80% जो दुबई में जाते हैं वो विजिट visa पे जाते हैं, वर्क visa पे नहीं जाते। कोई भी कंपनी आपको हायर कर रही है तो विजिट visa पे हायर कर रही है, आपको वहाँ पे बुला रही है, आपका काम का टेस्ट ले रही है, उसके बाद आपको वर्क visa लगा रही है। तो जो सबसे पहला, क्योंकि एजेंट लोग आपको बताते नहीं हैं, सबसे पहला वो लोग पूछ रहे हैं आप किस लिए जा रहे हो। तो आपको देखो बहुत सारे मेरे नए भाई हैं, पुराने भाई को पता होगा, लेकिन नए भाई को ये सोचना है कि आप ये नहीं बोलना कि मैं वर्क करने जा रहा हूँ, आप ये बोलो कि मैं घूमने जा रहा हूँ। दूसरा वो लोग बोल रहा है कि आपके पास कैश कितना है, तो कम से कम 40,000 रुपये इंडियन मनी होनी चाहिए, और नहीं तो दोस्तों आपका कोई दोस्त वहाँ पर होना चाहिए जिसका एमिरेट आईडी आपके पास हो। वो लोग रिटर्न टिकट भी पूछ रहा है।
तो बहुत सारे लोग के पास रिटर्न टिकट भी नहीं है, इसके वजह से एयरपोर्ट पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। और लास्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों, भारत सरकार ने आप थोड़ा दिन पहले ही आप लोग भी न्यूज़ वगैरह में सुना होगा कि बताया है कि 17 लाख भारतीय यानी 2011 से 2023 के बीच में 17 लाख भारतीय ने दोस्तों नागरिकता छोड़ी है और अपना passport जब्त करवाई है, मतलब passport वापस दे दी है भारत सरकार को। तो इनके लिए दो शब्द नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना कि आखिरकार इतना अच्छा हमारा भारत है, उसके बाद भी ये लोग कंट्री छोड़कर।